Hello friends, मैं हूं Niranjan और आप सभी का एक बार फिर से अपने इस YouTube channel online study zone में स्वागत करता हूं। और आज के इस वीडियो में हम लोग Daily science quiz की पार्ट नाइन के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को कम्प्लीटली एंड तक देखिएगा क्योंकि इसमें हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस होते हैं उसको लेकर आते हैं। दोस्तों अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को कर लीजिए subscribe और बगल में बेल को ध्यान से ऑन रखिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और सबसे पहला क्वेश्चन हमारा इस टाइप का देख सकते हैं कि नर मच्छर का कार्य क्या होता है। ठीक है, नर मच्छर का कार्य क्या होता है? देखिए नर जो मच्छर होते हैं उनका कार्य होता है पौधों का रस पीना। ठीक है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी कि पौधों का रस पीना। अब आप सोच रहे हो कि तो हमारा जो मलेरिया होता है वो किससे होता है? तो देखिए मलेरिया जो होता है वो न, जो मादा एनाफिलीज मच्छर होती है उनके द्वारा होता है, यानी कि मादा एनाफिलीज जो मच्छर होती है उनका कार्य होता है मानव को रक्त का चूसना, यानी कि जो मलेरिया रक्त जो मलेरिया फैलाती है वो मादा मादा नर एनाफिलीज मच्छर होती है। लेकिन नर मच्छर जो होते हैं वो सिर्फ पौधों का रस पीते हैं, ना कि मानव का रक्त। ध्यान रखिएगा, I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा। तो ये ध्यान रखना है कि जो मलेरिया फैलाते हैं वो मादा मच्छर होती हैं, ना कि नर मच्छर। ठीक है दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने इस वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। जितना भी आपका स्टडी कोई ग्रुप हो या फिर आप फेसबुक ग्रुप हो तो आप वहाँ पर इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए ताकि वो भी हमारे इस चैनल के साथ जुड़ सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और अगला देखिए प्रश्न हमारा इस टाइप का कि पीनियल ग्रंथि कहाँ पाई जाती है। ठीक है, पीनियल जो ग्रंथि होती है वो आपका कहाँ पाई जाती है पूछा जा रहा है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी कि ये मस्तिष्क में पाया जाता है। जो पीनियल ग्रंथि होता है वो मस्तिष्क में पाया जाता है। अब देखिए बात करते हैं मस्तिष्क के बारे में। ठीक है, तो देखिए मस्तिष्क का वजन जो होता है वो तेरह सौ पचास से चौदह सौ ग्राम का होता है, सबको पता है। अब देखिए मस्तिष्क का एक और प्रश्न पूछा जाता है कि मस्तिष्क जो मनुष्य का जो मस्तिष्क होता है वो कहाँ पर बंद होता है, यानी कि किस चीज़ में बंद होता है। तो वो क्रेनियम नामक जो एक मस्तिष्क में क्रेनियम नामक होती है वहाँ पर बंद होता है। ठीक है, क्रेनियम नामक खोल में बंद होता है, ध्यान रखना। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। और देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इस टाइप का कि निम्नलिखित में से कौन ऊर्जा उत्पन्न करता है। ठीक है, कौन ऊर्जा उत्पन्न करता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी कि कार्बोहाइड्रेट जो होता है कि ऊर्जा का उत्पन्न करने वाला कार्य करता है। ठीक है, कार्बोहाइड्रेट होता है कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर के बना होता है, ये ध्यान रखना है। और देखिए जो आपका कार्बोहाइड्रेट होता है वो क्या करता है कि ग्लूकोज का निर्माण करता है, ये भी ध्यान रखना है। और एक ग्राम ग्लूकोज से हम लोग को कितनी ऊर्जा मिलती है, तो 4.2 किलो कैलोरी ऊर्जा हम लोग को मिलती है। तो इसलिए हम लोग को कहा जाता है कि कार्बोहाइड्रेट जो होता है ऊर्जा का उत्पादक होता है। और ये भी आपके एग्जाम में कभी-कभी पूछा जाता है कि हम जो कोई खिलाड़ी होता है उसको तुरंत ऊर्जा के लिए क्या देना चाहिए, तो वहाँ पर आपका राइट आंसर होता है कार्बोहाइड्रेट, यानी कि कार्बोहाइड्रेट जो होता है कि तत्क्षणिक ऊर्जा को हम लोग को प्रदान करता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। सॉरी, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा इस टाइप का है कि निम्नलिखित में से ऊतक का उदाहरण कौन सा है, ठीक है, ऊतक का उदाहरण पूछा जा रहा है। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी कि रक्त, ठीक है। जैसे कि हम लोग जानते हैं कि रक्त जो होता है एक प्रकार का ऊतक है, तो कौन सा ऊतक है ये भी पूछा जाता है। तो रक्त पर एक प्रकार का संयोजी ऊतक है, ये ध्यान रखना है, ठीक है। अब देखिए बात करते हैं कि इसकी कुल मात्रा हमारे शरीर में कितनी होती है, यानी कि परसेंटेज में कितनी होती है। तो देखिए रक्त की जो मात्रा होती है कुल भार का लगभग सेवन परसेंट होता है, यानी कि कुल भार का आपका सेवन परसेंट जो होता है वो आपका रक्त होता है, ये ध्यान रखना, ठीक है। अब देखिए रक्त किस प्रकार का विलयन होता है ये भी पूछा जाता है। तो रक्त हमारा जो होता है वो क्षारीय विलयन होता है, यानी कि बेसिड सॉल्यूशन होता है, ध्यान रखना। अब देखिए रक्त का पीएच मान भी पूछ लिया जाता है, तो रक्त का पीएच वैल्यू जो होता है आपका सेवन पॉइंट फोर, ध्यान रखना है कि सेवन पॉइंट फोर होता है आपका रक्त का वैल्यू, पीएच वैल्यू, ठीक है। अब देखिए रक्त ये भी पूछा जाता है कि जो मनुष्य होते हैं उनमें रक्त की मात्रा कितनी होती है। तो वयस्क यानी कि एक अडल्ट की बात करें, अडल्ट जो पुरुष हुए उनमें अगर बात करें तो पाँच से छः लीटर आपका रक्त होता है। अब ये अब ध्यान रखने वाली बात है कि जो महिलाएं होती हैं उनमें पुरुषों की तुलना में आधा लीटर कम खून होता है। मान के चलिए कि अगर कोई मनुष्य है जिसमें छः लीटर खून है तो वहाँ पर एक महिला की बात करें तो वहाँ पर साढ़े पाँच लीटर उसमें खून होगा, यानी कि आधा लीटर आपका कम रक्त होता है, ठीक है। तो आई होप कि आपको यहाँ से सारी क्वेश्चंस क्लियर हो गई होंगी, रक्त के बारे में आपने अच्छे से जान लिया हो। अब देखिए मैंने आपको ऊतक बोला था, ठीक है। देखिए ऊतकों का अध्ययन ये भी पूछा जाता है कि ऊतकों का अध्ययन क्या कहलाता है। तो ऊतकों का अध्ययन जो होता है हिस्टोलॉजी के नाम से जाना जाता है, यह भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। दोस्तों अगर आपको रोजाना की क्यूज चाहिए साइंस की तो आप हमारे चैनल के साथ जरूर से जरूर जुड़ जाइए। जुड़ने के लिए हमारे चैनल को subscribe करें, जो कि वीडियो के नीचे आपका रेड कलर का बटन होगा, जरूर subscribe कर लीजिएगा और बगल में नोटिफिकेशन बेल को ध्यान से ऑन रखिएगा ताकि आने वाले जितनी भी वीडियो होगी वहाँ आपके नोटिफिकेशन पहुँचते रहेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखिए जो फाइव क्वेश्चन है हमारा ये है कि दूध को दही में परिवर्तित करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है। तो जो कि दूध को हम दही में बदलते हैं वो हमारा प्रक्रिया जो होता है खमीरीकरण कहलाती है, ठीक है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, खमीरीकरण। जैसा कि आप जानते हैं कि जो दूध से दही बनता है वो एक प्रकार का जीवाणु के द्वारा बनता है। तो कौन सा जीवाणु बनता है? तो लैक्टोबैसिलस जो जीवाणु होते हैं, बैक्टीरिया होते हैं, उनके द्वारा दूध से दही बनता है, ये भी ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। और देखिए जो सिक्स क्वेश्चन है हमारा ये है कि पीवीसी, पीवीसी किसके बहुलीकरण द्वारा प्राप्त किया जाता है। अब आप सोच रहे होंगे पीवीसी है क्या, तो देखिए पीवीसी का फुल फॉर्म होता है पॉलीविनाइल क्लोराइड, ठीक है। अब विनाइल क्लोराइड जब आपका राइट आंसर आ गया तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, यानी कि विनाइल क्लोराइड। तो पीवीसी में जो फुल फॉर्म होता है पूरा इसका, तो पॉलीविनाइल क्लोराइड यानी कि पॉलीविनाइल क्लोराइड होता है। तो पीवीसी आपका किसका बहुलीकरण से बनता है, तो आपका विनाइल क्लोराइड के बहुलीकरण से बनता है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। और देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये बार बार रिपीट हो चुका है। तो स्टेनलेस स्टील जो होता है वो किसका एक मिश्र धातु है, ठीक है। पूछा जा रहा है कि स्टेनलेस स्टील जो होता है वो किसका एक मिश्र धातु है, तो देखिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी कि लोहा, क्रोमियम और निकेल, ठीक है। लोहा, क्रोमियम और निकेल का ये मिश्र धातु है। अब आपको एक ध्यान में रखने के लिए मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ, आप याद रख सकते हैं कॉलोनी, ठीक है।
कॉलोनी शब्द याद रखिए, जैसे कि को से आपका हो गया क्रोमियम, लो से लोहा हो गया और नी से निकल हो गया, यानी कि क्रोमियम, लोहा और निकल के मिलकर के आपका स्टेनलेस स्टील बनता है। तो आप ऐसे कह सकते हैं कि जो स्टेनलेस स्टील है वो कहाँ पर मिलती है, तो किसी कॉलोनी में मिलती है, आप वहाँ पर ध्यान रखते हैं, ठीक है। तो दोस्तों अगर कहना चाहूँगा अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो या फिर हमसे हमसे कोई भी पर्सनली चैट करना चाहते हैं तो आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। ये मेरा प्रोफाइल आईडी है Niranjan.nikki, आप हमें फॉलो कर सकते हैं, ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा, क्योंकि आपको कोई भी प्रॉब्लम हो आप हमें वहाँ पर मैसेज कर सकते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फ्लाई एस वातावरणीय प्रदूषण है जो किसके द्वारा उत्पन्न होती है, ये पूछा जा रहा है, ठीक है। तो कहने का मतलब कि फ्लाई एस जो है एक प्रकार का प्रदूषण है, तो ये किसके द्वारा उत्पन्न होती है, तो इसका देखिए राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी कि थर्मल पावर प्लांट जो संयंत्र होता है उसके द्वारा ये आपका उत्पन्न होता है, ध्यान रखना, ठीक है। तो I hope कि आपको ये अच्छे से क्लियर हो गई। चलिए बढ़ तो देखिए दोस्तों नाइन क्वेश्चन हमारा इस टाइप का है कि थर्मामीटर में आमतौर पर पारद का प्रयोग किया जाता है क्योंकि इसमें, ठीक है, क्योंकि इसमें क्या होता है कि उच्च चालकता होती है, ये इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी कि पारद में क्या होता है कि उच्च चालकता होती है जिसकी वजह से हम लोग इसका थर्मामीटर में प्रयोग करते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं कि पारा यानी कि पारा को हम लोग मरकरी कहते हैं, इंग्लिश में आपको भी पता होगा, जिसको हम लोग एच जी से डोनेट करते हैं, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, एच जी से डोनेट किया जाता है। अब देखिए हम लोग इसको मरकरी क्यों कहते हैं, क्योंकि इसका जो लैटिन नाम होता है इसको मर्क्यूरम के नाम से जानते हैं, ठीक है, लैटिन भाषा में। अब देखिए एक और प्रश्न इससे बनता है कि पार, पारद का मतलब होता है पारा, आपको क्लियर हो गया। तो पारायुक्त जल पीने से कौन सा रोग होता है, ये भी आपके एग्जाम में बार बार रिपीट होता रहता है। तो देखिए जो पारायुक्त जल पीने से क्या होता है कि मिनीमता नामक रोग होता है, मिनीमता नाम नामक रोग होता है, इससे इसकी वजह से हम लोग ध्यान रखना है कि आपको जो पारा जो होता है वो बहुत ही ज़्यादा हानिकारक होता है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। और देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो कि आज का लास्ट प्रश्न भी है, ल्यूमेन किसका एकक है, ठीक है। एकक कहने का मतलब कि इकाई, ठीक है, ल्यूमेन किसका इकाई है या फिर एकक है कह सकते हैं। तो ज्योति फ्लक्स का ये राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन सी, यानी कि ज्योति फ्लक्स की ये इकाई है। अब देखिए ज्योति तीव्रता की बात भी यहाँ पर कर लेते हैं। ज्योति तीव्रता का ऐसा ही मात्रक होता है कैंडेला, और जिसको हम लोग कैंडेला शक्ति पहले कहते थे, लेकिन अब इसको कैंडेला सिर्फ कैंडेला कहा जाता है, लेकिन पहले इसको कैंडेला शक्ति के नाम से जाना जाता था, ठीक है। तो दोस्तों I hope कि आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर कीजिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को जरूर से जरूर subscribe कर लीजिए, क्योंकि आपकी आने वाली जितनी भी वीडियो होगी वो आपको मिलती रहेंगी। तो मिलते हैं इस प्रकार के अगले वीडियो में। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.